एक दीन हम सब एक दूसरे को सिर्फ यह सोच कर खो देंगे कि वो मुझे याद नहीं करता तो मैं क्यों करूँ अर्मान सिर्फ उतने ही अच्छे हैं जिन में स्वाविमान किर्वी रखने की जरूरत ना पड़े यह जो जिन्दगी की कहानी है हर दिन एक नई पड़ेसानी है कुछ लोगों की महरवानी है और कुछ अपनी नादानी है किसी बुजूर्ग ने एक बात सिखाई थी अगर गलती तुमारी हो तो सव बार जुख जाना अगर गलती तुमारी नहीं हो तो रुख जाना पर जुखना नहीं मूह से माफ करने में किसी को वक्त नहीं लगता पर दिल से माफ करने में उम्र बीत जाती है कर्म वो फसल है जिसे इंसान को हर हाल में काटना ही पड़ता है इसलिए हमेशा अच्छे बीज बोएं ताकि फसल अच्छी हो मोह खत्म होते ही खोने का डर भी निकल जाता है चाहे दौलत हो वस्तू हो रिष्टे हो या जिन्दगी अच्छा नहीं लगता बार बार किसी को अपनी याद दिलाना अगर अहमियत होगी तो लोग खुद याद कर लेंगे माना की तुझ से दूडिया कुछ जादा ही बढ़ गई है पर तेरे हिस्से का वक्त आज भी तनहा गुजरता है बुडे वक्त में सब के असली रंग दिखते हैं दीन के उजाले में तो पानी भी चांदी लगता है माली प्रती दीन पोधे को पानी देता है मगर फल सिर्क मौसम में ही आते हैं इसलिए जीवन में धैड़े रखे पर तेक चीज अपने समय से ही होगी जिन्दगी जीनी है तो तकलीप तो होगी वरना मरने के बाद तो जलने का भी एहसास नहीं होता अच्छाई एक न एक दिन अपना असर जरूर दिखाती है भले ही थोड़ा वक्त ले ले बस सब्र का दामन पकर कर रखे काबिलियत इतनी बढ़ाओ कि आपको हडाने के लिए दुनिया को कोशी से नहीं बलकि साजी से करनी पड़े प्रसंसक हमें बेसक पहचानते होंगे मगर सुचिंतकों की पहचान खुद ही करनी पड़ती है पड़ेसानी का कोई पैमाना नहीं होता दोस्त कुछ लोग तो यह सोच कर परिशान रहते हैं कि सामने वाला इतना खुश क्यों है इज़त कमाना धन कमाने से ज्यादा मुश्किल है और इज़त कमाना धन कमाने से ज्यादा आसान है चेहरे अजनवी हो जाए तो कोई बात नहीं लेकिन रवये अजनभी हो जाए तो बड़ी तकलिफ होती है। सम्मान का दरवाजा इतना छोटा और तंग होता है कि उसमें दाखिल होने से पहले सर को जुकाना ही पड़ता है। समस्याओ की अपनी कोई साइज नहीं होती, वो तो आपकी छमता के अनुसार छोटी या बड़ी होती है। हर इंसान को भागी से ज्यादा मिलता है। यदि आप सोचते हैं कि आपके पाउं में जूते नहीं हैं, तो बहुत से ऐसे भी लोग हैं जिनके पाउं ही नहीं है। स्वाभिमान इतना भी मत बढ़ाना कि अभिमान बढ़ जाए। और अभिमान इतना भी कम मत करना कि स्वाभिमान मिढ जाए। मसहूर होने का सौक यहां किसे है साह, मुझे तो मेरे अपने ही ठीक से पाचान ले तो भी काफी है, रखते नहीं खबर कि कौन कैसा है, कर लेते हैं बढ़ोसा हर किसी पर, अपना तो दिल ही ऐसा है, गैरों ने नसीहत दी, अपनों ने दिया धोखा, यह दुनिया है दोस्त, यहां सब को चाहिए मौका, इस दिल ने कभी किसी का बुड़ा नहीं चाहा, यह बात और है कि मुझे यह साबित करना नहीं आया, लाइफ में एक डिलीट बटन जरूर रखो, कुछ रिष्टे, कुछ जूटे लोग, और कुछ यादों को जरूर डिलीट कर दो, याद आना और याद करना दोनों अलग अलग बाते हैं याद हम उन्हें करते हैं जो हमारे अपने होते हैं और याद हम उन्हें आते हैं जो हमें अपना समझते हैं जो कर्म करने के बाद हलकी भी इक्षा नहीं करता उसकी मदद करने के लिए तो खुद भगवान को रास्ता बनाना पड़ता है बहुत सवक था मुझे सब को खुश रखने का होस तब आया जब खुद को जरूरत के वक्त अकेला पाया आप किसी भी इंसान का दिल बस तब तक दुखा सकते हैं जब तक कि वो इंसान आपको प्रेम करता है आज का लोग दिल से दीवी इज़त से खुश नहीं होते दिखावे की चाप रूशी करने वालों से गर वो महसूस करते हैं बातों से दिये गए तानों के जख्म बड़े गढ़े होते हैं कतल भी हो जाते हैं और खंजर भी नहीं दिखते वक्त बरा धारदार होता है कट तो जाता है मगर बहुत कुछ काटने के बार जब भी कोई तुम्हारे लिए दरवाजा बंद करे उसे एसास दिला दो कि कुंडी दोनों तरफ होती है मेहनत के धागे बांधो या मुरादों की परची वो देगा तभी जब होगी उसकी मरजी फितरत तो कुछ यूँ भी है इनसान के बारिस खत्म हो जाए तो छटरी भी बोज लगती है सक्स बनकर नहीं बलकि सक्सियत बनकर जीओ क्योंकि सक्स तो एक दिन मर जाता है लेकिन सक्सियत हमेशा जिन्दा रहती है खुशी पैसों पर नहीं परिस्थीतियों पर निर्वर करती है एक बच्चा गुबारा खरीद कर खुश था तो दूसरा उसे बेच कर